Welcome back guys, आज हम class 12th biology के चैप्टर 13 का पार्ट 10 पढ़ेंगे। अब हमें पहले इंटर स्पेसिफिक इंटरेक्शन के बारे में पढ़ना है जिसका नाम है predation. ठीक है, अब predation में हमने क्या पढ़ा है, एक स्पीसीज को बेनिफिट होता है तो दूसरे को हार्म होता है। ठीक है, देखो जिस स्पीसीज को बेनिफिट होता है उसको हम बोलते हैं प्रीडेटर, और जिसको हार्म होता है उसे क्या बोलते हैं, प्रे। ठीक है, तो जो प्रीडेटर होता है वो क्या करता है, प्रे को खाता है, मतलब उसको वो फीड करता है। क्लियर? तो इस इंटरेक्शन को बोलते हैं predation. What would happen to all the energy fixed by autotrophic organism if the community has no animal to eat the plants? अब देखो उसने क्या बोला, एक कम्युनिटी है जहां पे प्लांट्स तो हैं बट उन प्लांट्स को खाने के लिए कोई भी एनिमल्स नहीं है। ठीक है ना, प्लांट्स तो है बट वहां पे कोई भी एनिमल नहीं है जो, आ, इन प्लांट को खाते हो। तो उसका क्वेश्चन क्या है, उसका क्वेश्चन ये है कि प्लांट जो है उन्होंने फोटोसिंथेसिस के थ्रू जो एनर्जी बनाई है, ठीक है, अपने अंदर जो एनर्जी बनाई है उस एनर्जी का क्या होगा। तो इसको समझने के लिए यहाँ पे हमें थोड़ा कुछ और समझना पड़ेगा। तो ऐसे बनाते हैं एक ट्रायंगल, इसमें 1 2 3 इस तरीके से लाइन खींच देते हैं। अब यहाँ पे मैं लिखूंगा क्या, प्राइमरी प्रोड्यूसर, फिर प्राइमरी कंज्यूमर, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर, फिर टर्शियरी कंज्यूमर। अब ये ना एक तरीके से क्या है, फूड चेन में यहाँ पे बना रहा हूं। तो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स क्या होते हैं, प्रोड्यूसर्स मतलब जो एनर्जी बनाते हैं फोटोसिंथेसिस के थ्रू। तो उसमें मेनली क्या आ जाते हैं, प्लांट्स। फिर प्लांट को जैसे यहाँ पे कौन खा रहा है, रैबिट, ठीक है, रैबिट खा रहा है। फिर रैबिट को कौन खा रहा, स्नेक खा रहा है। और स्नेक को कौन खा रहा है, ईगल, ईगल खा रही है, ठीक है ना, इस तरीके से। तो अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे देखो प्लांट ने फोटोसिंथेसिस के थ्रू जो एनर्जी बनाई थी वो एनर्जी कहाँ चली जाएगी, रैबिट में, क्योंकि रैबिट ने किसको खा लिया, प्लांट को खा लिया। अब रैबिट के अंदर एनर्जी है, तो अब स्नेक क्या करेगा, रैबिट को खा लेगा। तो रैबिट की एनर्जी कहाँ चलेगी, स्नेक में। फिर स्नेक को किसने खा लिया, ईगल ने खा लिया। तो इससे क्या होगा, जो स्नेक की एनर्जी है वो किसमें चली गई, ईगल में। तो इस तरीके से क्या होता है ना, एनर्जी का ट्रांसफर होता है, ठीक है ना। इस तरीके से एनर्जी का क्या होता है, ट्रांसफर होता है। और ये क्या होता है ना, ये होते हैं ट्रॉपिक लेवल्स, ठीक है, ये होते हैं ट्रॉपिक लेवल्स। ये सब हम वैसे आगे पढ़ेंगे। अब क्वेश्चन था कि यहाँ पे अगर एनिमल नहीं है प्लांट को खाने के लिए तो इस एनर्जी का क्या होगा, इस एनर्जी का कुछ भी नहीं होगा, ये एनर्जी आगे ट्रांसफर नहीं हो पाएगी, ठीक है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, अगर यहाँ पे एनिमल नहीं होंगे तो यहाँ पे CO2 भी नहीं होगी, है ना, CO2 भी नहीं रहेगी। और CO2 नहीं रहेगी तो क्या होगा, जो प्लांट्स हैं वो भी, उनकी भी क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी, क्योंकि आपको पता है प्लांट्स को फोटोसिंथेसिस करने के लिए CO2 की रिक्वायरमेंट तो होती है, ठीक है, क्लियर? तो इस एक लाइन से हमें क्या समझ में आया? इस एक लाइन से हमें यह समझ में आया कि प्रीडेटर, ठीक है ना, कि प्रीडेटर होना जरूरी है। मतलब इस प्लांट को खाने के लिए कोई चाहिए, इस रैबिट को खाने के लिए कोई चाहिए, इस स्नेक को खाने के लिए कोई चाहिए, तभी क्या होता है, एनर्जी का फ्लो होता है, और एनर्जी का फ्लो होना जरूरी है। ठीक है, clear? You can think of predation as natural way of transferring to higher trophic levels the energy fixed by plants. अब देखो उसने क्या बोला, जो प्लांट्स होते हैं ना, वो प्लांट्स फोटोसिंथेसिस के थ्रू जो एनर्जी फिक्स करते हैं, उस एनर्जी का ट्रांसफर होता है हायर ट्रॉपिक लेवल में। किसके थ्रू? predation के थ्रू, है ना। जब predation होता है तभी तो क्या होता है, एनर्जी हायर ट्रॉपिक लेवल में जाती है। जैसे यहाँ पे हमने देखा था, यहाँ पे क्या था, ये लोअर ट्रॉपिक लेवल है जिसमें प्लांट आते हैं, तो यहाँ से एनर्जी जा रही है हायर ट्रॉपिक लेवल में, है ना, आगे ट्रांसफर हो रही है ना एनर्जी। तो क्यों हो रही है एनर्जी ट्रांसफर? क्योंकि यहाँ पे हो रहा है predation, कोई किसी को खा रहा है तो कोई किसी को खा रहा है। क्लियर, समझ गए? तो predation होना ना जरूरी होता है। When we think of predation and prey, most probably it is the tiger and the deer that readily come to our mind. तो देखो सीधी बात है, जब भी, भी हमारे दिमाग में predation की बात आती है तो predation में हमारे दिमाग में क्या आता है, भाई एक शेर है और एक हिरन है, तो शेर हिरन को खा रहा है, ये क्या है, predation है। But a sparrow eating any seed is no less a predation. तो अगर एक स्पैरो है, ठीक है, चिड़िया है, वो किसी सीड को खा रही है, वो भी predation है, ठीक है ना, वो भी predation होता है। Clear? Although animals eating plants are categorized separately as herbivores. अब आपको पता है हर्बीवोर्स कौन होते हैं, ऐसे एनिमल्स जो कि प्लांट को खाते हैं। They are in a broad ecological context not very different from predators. तो ये जो हर्बीवोर्स हैं ये भी प्रीडेटर्स हैं, क्योंकि ये किसको खा रहे हैं, प्लांट्स को खा रहे हैं। Besides acting as conduit for energy transfer across trophic levels, predators play other important roles. अब देखो सीधी बात है, जो प्रीडेटर्स होते हैं वो किसकी तरह काम करते हैं, कंडुइट की तरह। कंडुइट मतलब चैनल या फिर कोई रास्ता, ठीक है। तो प्रीडेटर क्या बनाते हैं, एक रास्ता बनाते हैं जिसके थ्रू एनर्जी का ट्रांसफर होता है हायर ट्रॉपिक लेवल्स में। ये हमने यहाँ पे देखा था, ठीक है। तो इसके अलावा भी, ठीक है, एक तो ये, ये एनर्जी फ्लो में हेल्प करते हैं, इसके अलावा भी प्रीडेटर के बहुत सारे काम होते हैं और इंपॉर्टेंट रोल होते हैं। They keep prey populations under control. अब देखो जो प्रीडेटर्स होते हैं वो क्या करते हैं, प्रे की पॉपुलेशन को अंडर कंट्रोल रखते हैं, मतलब ज्यादा बढ़ने नहीं देते हैं। जैसे एग्जांपल है टाइगर है, ठीक है, और यहाँ पे डियर है। तो टाइगर के होने से, मतलब प्रीडेटर के होने से जो डियर की पॉपुलेशन है, मतलब जो प्रे की पॉपुलेशन है, वो ज्यादा नहीं बढ़ती है, क्योंकि टाइगर क्या है, डियर को खा लेते हैं, तो ज्यादा पॉपुलेशन कैसे बढ़ेगी, नहीं बढ़ पाएगी ना। अब एक कंडीशन मान लो यहाँ पे टाइगर खत्म हो गए, ठीक है, तो टाइगर खत्म होने से क्या होगा, अब डियर की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा बढ़नी शुरू हो जाएगी, बहुत ज्यादा हो जाएगी डियर की पॉपुलेशन, जिससे क्या होगा ना, इकोसिस्टम में कुछ इनस्टेबिलिटीज आ जाएँगी, कुछ प्रॉब्लम्स आ जाएँगी। तो वो प्रॉब्लम ना आए इसीलिए तो यहाँ पे क्या रहते हैं, predators. But for predators, prey species could achieve very high population densities and causes ecosystem instability. तो देखो यहाँ पे क्या बोला गया, अगर प्रीडेटर के कंपेयर में प्रे की जो स्पीसीज हैं वो बहुत ज्यादा हाई नंबर में हो जाएगी, मतलब उनकी जो पॉपुलेशन है वो बहुत ज्यादा हो जाएगी, तो उससे क्या होगा, इकोसिस्टम में इनस्टेबिलिटीज आ जाएँगी, मतलब बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाएँगी। When certain exotic species are introduced into a geographical area, they become invasive and start spreading fast because the invaded land does not have its natural predators. अब इसको समझो, एक ही कंट्री है और एक ही कंट्री है, ठीक है। हमने क्या किया, इस कंट्री से एक स्पीसीज को उठाया और इसको हम दूसरी कंट्री में लेके आ गए, ठीक है, बात समझ में आ रही है ना। इस कंट्री से हमने एक स्पीसीज को उठाया और इस कंट्री में लेके आ गए, नई कंट्री में। तो इस स्पीसीज को नाम दिया गया exotic species. Exotic, exotic species ऐसी स्पीसीज होती हैं जिनको क्या बोला जाता है, एलियन स्पीसीज। एलियन स्पीसीज मतलब इनको बाहर से लेके आया गया है, ठीक है। तो सीधी बात है ना, इस स्पीसीज को हम कहाँ से लाए थे, इस कंट्री से, इस कंट्री से यहाँ नई कंट्री में लेके आए। अब देखो, जब ये एग्जॉटिक स्पीसीज को इस कंट्री में लाया गया तो इसका तो कोई प्रीडेटर यहाँ पे होगा ही नहीं। बात समझ में आ रही है ना। इस कंट्री में इस एग्जॉटिक स्पीसीज का कोई भी प्रीडेटर नहीं होगा, क्योंकि ये स्पीसीज यहाँ की है ही नहीं, ये तो यहाँ की है। तो जब प्रीडेटर नहीं होगा तो क्या होगा, ये एग्जॉटिक स्पीसीज बहुत तेजी से, बहुत तेजी से ग्रो करेंगी। लिखा है ना, स्टार्ट स्प्रेडिंग फास्ट। ये क्या करेगी, बहुत तेजी से डिवाइड करेगी, अपनी पॉपुलेशन को बहुत ज्यादा बढ़ा देगी। क्लियर? ओके, अब हम इसको समझेंगे, इसी केस को हम समझेंगे एक एग्जांपल से। The prickly pear cactus introduced into Australia in the early 1920s caused havoc by spreading rapidly into millions of hectares of rangelands. अब इसको समझो, देखो ये है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, और ये है कोई और कंट्री, और टाइम है 1920s का, ठीक है। तो क्या हुआ, 1920s में ना किसी और कंट्री से किसको लेके आए, एक कैक्टस को। कौन सा कैक्टस, ये प्रिकली पियर कैक्टस। इसको क्या करा, किसी और कंट्री से कहाँ लेके आए, ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है ना, ऑस्ट्रेलिया के अंदर लेके आए।
अब सीधी बात है, ये जब कैक्टस यहाँ आया तो इस कैक्टस के लिए ऑस्ट्रेलिया में कोई भी नेचुरल प्रीडेटर नहीं है। ठीक है, बात समझ में आ रही है ना? इस कैक्टस के लिए कोई भी नेचुरल प्रीडेटर यहाँ पे नहीं है। तो जब भी नेचुरल प्रीडेटर नहीं होता है तो क्या होता है, कोई भी स्पीसीज बहुत तेजी से ग्रो करती है क्योंकि प्रीडेटर नहीं है। तो क्या हुआ, ये जो कैक्टस है ना, ये इतनी तेजी से ग्रो हुआ, इतनी तेजी से ग्रो हुआ कि ये ना मिलियन ऑफ हेक्टेयर्स में फैल गया, मतलब बहुत बड़े एरिया में ये फैल गया ये कैक्टस। कहाँ? ऑस्ट्रेलिया में। अब इससे क्या हो गई, हेवॉक सिचुएशन, मतलब डेंजरस सिचुएशन हो गई या डैमेजिंग सिचुएशन हो गई। ये तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो गई। अब क्या है ना, हमें क्या करना है, इस कैक्टस को खत्म करना है। खत्म तो नहीं, कम करना है। ठीक है, लोगों के दिमाग में क्या है, जो ऑस्ट्रेलिया के लोग थे उनके दिमाग में आया कि यार ये तो कैक्टस बहुत ज्यादा फैल गया, अब इसको कम करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। तो उसका सॉल्यूशन अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे। Finally, the invasive cactus was brought under control only after a cactus feeding predator, a moth from its natural habitat, was introduced into the country. अब देखो इसको समझो। सबसे पहले हम नाम लिख लेते हैं। जो मॉथ है ना, इसका नाम क्या है, कैक्टोब्लास्टिस, कैक्टोब्लास्टिस कैक्टोरम, ठीक है ना, कैक्टोब्लास्टिस कैक्टोरम। अब ये जो मॉथ है ना, ये बेसिकली कहाँ का होता है, अर्जेंटीना का। ठीक है, ये अर्जेंटीना में मिलता है। बट लेकिन इस मॉथ की खासियत क्या है ना, ये कैक्टस को फीड करता है, मतलब ये क्या है, कैक्टस को खाता है। तो क्या किया गया, इस मॉथ को अर्जेंटीना से उठा करके कहाँ लेके आया गया, ऑस्ट्रेलिया में। क्यों लाया गया, ताकि ये मॉथ क्या करे ना, इन कैक्टस को खा जाए, क्योंकि कैक्टस बहुत ज्यादा फैल चुके हैं, अब प्रॉब्लम हो रही है। तो फिर इस कैक्टस के लिए किसे लेके आए, इसके प्रीडेटर को, जो कि क्या है, एक मॉथ है। और कहाँ से लाए, अर्जेंटीना से। तो अर्जेंटीना से उठाया इसको, ऑस्ट्रेलिया में लेके आए, और फिर क्या हुआ, इन मॉथ ने कैक्टस को खाना शुरू किया, जिससे क्या हुआ ना, कैक्टस की जो POPULATION है वो काफी हद तक कम हो गई और सिचुएशन काफी हद तक सही हो गई। क्लियर, समझ गए? Biological control methods adopted in agricultural pest control are based on the ability of the predator to regulate prey population. अब इसको समझो, एक ये खेत है, इस खेत में क्या लगा है, आ, फसल लगी है, ठीक है, ये कुछ फसल लगी है, बट लेकिन इस फसल में क्या लग गया, कीड़ा, मतलब यहाँ पे लग गया पेस्ट, ठीक है, और ये कीड़ा क्या कर रहा है ना, इस फसल को नुकसान पहुँचा रहा है। तो अब इसको ठीक कैसे किया जाए, यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं बायोलॉजिकल कंट्रोल मेथड्स। इसमें क्या करते हैं, प्रीडेटर को लाते हैं, प्रीडेटर, ठीक है, प्रीडेटर को लाते हैं। अब ये प्रीडेटर क्या करेगा, इस पेस्ट को खाना शुरू करेगा, जिससे क्या होगा, धीरे-धीरे इस खेत में जो ये कीड़े हैं, ये जो पेस्ट है, ये कम हो जाएँगे, और जिससे क्या होगा, फसल को नुकसान आगे नहीं होगा और फसल सही होगी। तो इसको बोलते हैं बायोलॉजिकल कंट्रोल मेथड्स, जिसमें प्रीडेटर का इस्तेमाल किया जाता है प्रे की POPULATION को कम करने के लिए।
Predators also help in maintaining species diversity in a community by reducing the intensity of competition among competing prey species. अब इसको समझो, देखो यहाँ पे क्या है, प्रीडेटर्स, ठीक है, यहाँ पे प्रीडेटर्स हैं और ये प्रीडेटर्स किसको खा रहे हैं, प्रे को खा रहे हैं, ठीक है ना। अब प्रे यहाँ पे ये एक प्रे है, ये प्रे है, ये प्रे है, ये प्रे, तो प्रीडेटर क्या कर रहे हैं, इन प्रे को खा रहे हैं, ठीक है, चार पांच यहाँ पे हैं। अब देखो एक कंडीशन समझो, अगर यहाँ पे प्रीडेटर्स जो है वो खत्म हो जाए तो उससे क्या होगा, ये जो प्रेज हैं इनकी POPULATION बढ़नी शुरू हो जाएगी, क्योंकि इनको खाने वाला अब कोई बचा नहीं है, तो इनकी POPULATION तो बढ़नी शुरू हो जाएगी। बट लेकिन यहाँ पे क्या है, इस इकोसिस्टम में क्या है, जो स्पेस है, ठीक है, रहने के लिए जो स्पेस है या जो फूड है वो सब क्या है ना, लिमिटेड है, ठीक है ना, लिमिटेड रिसोर्सेज है यहाँ पे, सीधी बात। तो अब इतनी POPULATION बढ़ गई, इतनी POPULATION जब यहाँ पे बढ़नी शुरू हो जाएगी तो क्या है, सबको खाना चाहिए, सबको रहने के लिए जगह चाहिए। बट लेकिन यहाँ पे क्या है, खाना तो बहुत ज़्यादा है नहीं, लिमिटेड है, स्पेस भी लिमिटेड है, बहुत ज़्यादा है नहीं। तो इससे क्या होगा, इनके बीच में लड़ाई होगी, किसके लिए, खाने के लिए और स्पेस वगैरह के लिए। तो जब लड़ाई होगी तो इसका मतलब इनके बीच में क्या होगा, कंपटीशन, ठीक है। जैसे नीट में होता है ना, नीट में क्या होता है, सीटें सीटें तो लिमिटेड है ना, बट लेकिन जो स्टूडेंट है वो बहुत सारे हैं, तो उनके बीच में क्या होगा, कंपटीशन होगा, सीधी बात। तो यहाँ पे भी क्या हुआ, जो ये प्रे हैं, ये इतने सारे प्रे हैं, इनके बीच में कंपटीशन होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे फूड और स्पेस लिमिटेड है। तो कंपटीशन होगा तो आपको पता है जब भी कंपटीशन होता है ना, तो उसमें क्या होता है, दोनों स्पीसीज को क्या होता है, नुकसान होता है, ठीक है ना, नेगेटिव नेगेटिव, ये हमने ऊपर देखा था। तो जब इनके ये इतनी सारी जो प्रे हैं इनके बीच में कंपटीशन होगा तो उससे क्या होगा, आ, इस, इस, इस प्रे को भी नुकसान होगा, इसको भी नुकसान होगा, इसको भी नुकसान होगा, इसको भी, सबको नुकसान होगा इससे कंपटीशन होने से। और एक टाइम के बाद क्या होगा ना, ये जो प्रे स्पीसीज हैं ये खत्म होनी शुरू हो जाएंगी, ठीक है ना, ये खत्म होनी शुरू हो जाएगी क्योंकि इनके बीच में क्या हो रहा है, कंपटीशन, और कंपटीशन से दोनों को नुकसान होता है। तो इससे क्या हुआ, उस कम्युनिटी में जो स्पीसीज की डाइवर्सिटी है वो भी कम होनी शुरू हो जाएगी, मतलब वैरायटी ऑफ स्पीसीज अब आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि स्पीसीज तो क्या हो रही है, धीरे धीरे खत्म हो रही है, क्योंकि इनके बीच में कंपटीशन हो रहा है। समझ रहे हो ना पूरी स्टोरी को, ठीक है। तो सीधी बात यहाँ पे इस लाइन में हमने क्या समझी कि प्रीडेटर का होना जरूरी है। प्रीडेटर होंगे तो क्या होगा, जो प्रेज है उनकी POPULATION ज्यादा नहीं बढ़ेगी, और जब POPULATION ज्यादा नहीं बढ़ेगी तो उनके बीच में कंपटीशन ज्यादा नहीं होगा, और जब कंपटीशन ज्यादा नहीं होगा तो क्या है, उनमें इनको नुकसान, मतलब ये जो प्रे हैं इनको नुकसान ज्यादा नहीं होगा, जिससे ये उस कम्युनिटी में बने रहेंगे, उनकी POPULATION खत्म नहीं होगी। क्लियर? अब ये जो हमने समझा ना, इसको हम एग्जाम्पल समझ लेते हैं और क्लियर हो जाएगा।
In the rocky intertidal communities of the American Pacific coast, the starfish Pisaster is an important predator. तो ये जो जगह है ना अमेरिकन पैसिफिक कोस्ट, यहाँ पे जो स्टारफिश है जिसका नाम क्या है पिसास्टर, वो एक इंपॉर्टेंट प्रीडेटर है, ठीक है ना। अब इसको समझो। In the field experiment when all the starfish were removed from an enclosed intertidal area, more than 10 species of invertebrates became extinct within a year because of interspecific competition. समझो इसको, देखो ये है पिसास्टर, ठीक है। पिसास्टर यहाँ पे क्या है, एक इंपॉर्टेंट प्रीडेटर है, ठीक है। तो यहाँ पे ना ये जो पिसास्टर है ये लगभग 10 स्पीसीज हैं किसकी, इनवर्टिब्रेट्स की, उनको खाती है, ठीक है। ये पिसास्टर जो स्टारफिश है ये, ये किसे खाती है, लगभग 10 स्पीसीज जो है इनवर्टिब्रेट्स की उसको खाती है। अब क्या हुआ यहाँ पे, एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू यहाँ पे क्या किया गया, सारे पिसास्टर जो स्टारफिश है उनको यहाँ से रिमूव कर दिया गया, मतलब सीधी बात यहाँ पे प्रीडेटर्स को हटा दिया गया, ठीक है। अब जब प्रीडेटर को हटा, हटा दिया तो उससे क्या होगा, ये जो 10, अ, स्पीसीज है ना इन, इनवर्टिब्रेट्स की, इनकी पॉपुलेशन क्या होगी, बहुत ज्यादा बढ़नी शुरू हो जाएगी, है ना, पॉपुलेशन बहुत ज्यादा बढ़नी शुरू हो जाएगी। बट लेकिन फिर वही बात आ जाएगी, यहाँ पे क्या है, जो फूड है या जो स्पेस है या और भी जो रिसोर्सेज हैं वो तो लिमिटेड है ना, है ना, लिमिटेड रिसोर्सेज है, बट लेकिन पॉपुलेशन बहुत ज्यादा बढ़नी शुरू हो गई, तो उससे क्या होगा, इनके बीच में वही कंपटीशन होगा, ठीक है ना, इनके बीच में क्या होगा, कंपटीशन होना शुरू हो जाएगा। और कंपटीशन होने से क्या होता है, अ, दोनों को नुकसान होता है, दोनों स्पीसीज को नुकसान होता है। और धीरे-धीरे कंपटीशन इतना बढ़ जाएगा कि क्या होगा, ये, अ, इतना कंपटीशन बढ़ गया कि इससे क्या हुआ, ये जो 10 की 10 स्पीसीज है ना इनवर्टिब्रेट्स की, यही एक्सटिंक्ट हो गई, मतलब ये खत्म ही हो गई, गायब हो गई यहाँ से, क्योंकि इनके बीच में कंपटीशन बहुत ज्यादा बढ़ गया था, ठीक है। और वो कंपटीशन कौन सा होता है, इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन, ये मैंने आपको बता दिया था। जब भी दो डिफरेंट स्पीसीज के बीच में कंपटीशन होता है तो उसको क्या बोलते हैं, इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन। तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है, 10 डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज के बीच में कंपटीशन हो रहा है, तो इसका मतलब इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन हुआ। और उस, और कंपटीशन इतना ज्यादा बढ़ा कि उसकी वजह से ये 10 के 10 स्पीसीज खत्म हो गई, ठीक है। तो ये, ये, ये पूरी कहानी से हमें क्या पता चला, हमें पता चला कि यहाँ पे प्रीडेटर्स का होना बहुत जरूरी है, ठीक है ना, बहुत जरूरी है। If a predator is too efficient and over exploits its prey, then the prey might become extinct and following it the predator will also become extinct for lack of food. अब इसको समझो, ये है प्रीडेटर, ठीक है, और ये क्या है, प्रे है, ठीक है, ये प्रे है यहाँ पे।
तो प्रे क्या है? खाना है, फूड है। किसका फूड है? प्रीडेटर का, क्योंकि प्रीडेटर किसे खाता है? प्रे को ही तो खाता है। तो ये इसको खा रहा है। अब लाइन में क्या लिखा है उसने? लिखा है कि जो प्रीडेटर है ना वो बहुत ज्यादा एफिशिएंट होगा या ओवर एक्सप्लॉइट कर रहे हैं प्रे को। मतलब ये जो प्रीडेटर हैं ये बहुत ज्यादा खा रहे हैं किसको? प्रे को, ठीक है, एकदम बहुत ज्यादा खाना शुरू कर दिया इन्होंने इसको। तो क्या होगा, एक टाइम के बाद ये जो प्रे हैं ये खत्म हो जाएंगे पूरी तरीके से, ठीक है ना, पूरी तरीके से खत्म हो जाएंगे और प्रे क्या हो जाएंगे? एक्सटिंक्ट हो जाएंगे, खत्म हो गए, ठीक है। तो सीधी बात क्या हुआ, जो प्रीडेटर है उसका खाना भी तो खत्म हो गया, अब किसे खाएगा वो? उसने इतनी जल्दी खाया इन सबको, प्रे को, कि उसका खाना ही खत्म हो गया। तो अब खाना ही नहीं है तो प्रीडेटर किसे खाएगा? तो ये भी भूख से मर जाएगा और ये भी एक्सटिंक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, ये भी क्या हो जाएगा? एक्सटिंक्ट हो जाएगा। तो पहले ये एक्सटिंक्ट हुआ, फिर ये हो गया। This is the reason why predators in nature are prudent. Prudent का मतलब होता है केयरफुल हैं, ठीक है। तो जो प्रीडेटर है इसीलिए क्या होते हैं, केयरफुल रहते हैं। वो ऐसा नहीं कि एकदम बहुत सारे प्रे को खाना शुरू कर देंगे, ऐसा वो नहीं करते हैं, ठीक है ना। नहीं तो क्या होगा, ये वाली कंडीशन हो जाएगी। Prey species have evolved various defenses to lessen the impact of predation. Lessen का मतलब होता है रिड्यूस, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला गया है, जो प्रे स्पीसीज होती हैं वो प्रीडेटर से बचने के लिए क्या करती हैं, कुछ डिफेंस मैकेनिज्म को अपनाती है, ठीक है। जैसे एग्जांपल क्या है, some species of insects and frogs are cryptically coloured, camouflaged to avoid being detected easily by the predator. अब देखो, कुछ स्पीसीज होती है इंसेक्ट्स और फ्रॉग्स की जो कि कैमोफ्लेज शो करती है। कैमोफ्लेज का मतलब होता है, जैसे कि आपने देखा होगा ना, आर्मी की जो ड्रेस होती है वो इस तरीके से होती है कि अगर वो जंगल में है ना तो वो आसानी से दिखते नहीं है, क्योंकि उनकी जो ड्रेस रहती है वो उसी कलर की रहती है, जैसे कि पत्तों का कलर रहता है, पेड़ों का कलर रहता है, तो वो आसानी से दिखते नहीं है उसमें, ठीक है। तो उसी तरीके से जो इंसेक्ट और फ्रॉग होते हैं ना, ये अपनी बॉडी का कलर इस तरीके से बना देते हैं ताकि जो आसपास का एनवायरनमेंट है ना उसमें वो आसानी से छुप जाए। तो उससे क्या होगा, जो उनके प्रीडेटर हैं वो उसको पहचान नहीं पाएंगे कि कहाँ पे बैठे हैं, कहाँ पे ये हैं। तो जब वो ढूंढ, ढूंढ ही नहीं पाएगा इंसेक्ट और फ्रॉग को प्रीडेटर, तो उसे खाएगा कैसे? तो इस तरीके से क्या होता है, ये अपने आप को बचा लेते हैं अपने प्रीडेटर से, ठीक है। Some are poisonous and therefore avoided by the predators. अब सीधी बात है, कुछ जो प्रेज होते हैं ना वो पॉइजनस होते हैं, तो फिर उनको कोई भी प्रीडेटर नहीं खाता है। तो इस तरीके से जो प्रेज होते हैं वो अपने आप को बचा लेते हैं।
The monarch butterfly is highly distasteful to its predator bird because of a special chemical present in its body. तो ये जो मोनार्च बटरफ्लाई है ना, ये बहुत ज्यादा डिस्टेस्टफुल होती है, मतलब इसका जो स्वाद होता है वो बहुत ज्यादा गंदा होता है, तो इसलिए कोई भी प्रीडेटर इसको नहीं खाता। प्रीडेटर बेसिकली यहाँ पे क्या है, बर्ड है। तो कोई भी बर्ड ना इस मोनार्च बटरफ्लाई को नहीं खाती है क्योंकि इसका जो स्वाद होता है वो बहुत ज्यादा गंदा होता है। अब ये इसका जो, अ, मोनार्च बटरफ्लाई है, इसका जो टेस्ट है वो गंदा क्यों होता है, क्योंकि इसकी बॉडी में ना एक स्पेशल केमिकल मिलता है उसकी वजह से, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये अपने आप को बचा लेती है किससे, प्रीडेटर से। Interestingly, the butterfly acquired this chemical during its caterpillar stage by feeding on a poisonous weed. अब देखो जो बटरफ्लाई होती है वो कैसे डेवलप करती है, सबसे पहले एग है उसमें, ठीक है, एग डेवलप होता है किसमें, लार्वा में, फिर वो बनता है प्यूपा और फिर बनता है एडल्ट बटरफ्लाई, ठीक है। तो ये जो लार्वा स्टेज होती है ना, इसी को बोलते हैं कौन सी स्टेज, कैटरपिलर स्टेज। तो जब ये कैटरपिलर स्टेज रहती है तो इस स्टेज में ये कैटरपिलर किसे खाता है, ये खाता है एक पॉइजनस वीड को। वीड मतलब क्या होती है, एक छोटा सा पौधा हो गया। तो ये कैटरपिलर क्या करता है, इस पॉइजनस वीड को खाता है, जिस वजह से क्या होता है ना, इस कैटरपिलर की बॉडी में एक स्पेशल केमिकल चले जाता है और इसी स्पेशल केमिकल की वजह से क्या होता है, इस बटरफ्लाई का जो टेस्ट है वो कैसा होता है, बहुत ज्यादा खराब होता है और फिर इसे कोई भी प्रीडेटर नहीं खाता है। For plants herbivores are the predators. तो देखो जो प्लांट्स होते हैं उनके लिए प्रीडेटर्स कौन है, हर्बीवोर्स, क्योंकि हर्बीवोर्स किसे खाते हैं, प्लांट्स को खाते हैं। Nearly 25% of all insects are known to be phytophagous. तो जितने भी इंसेक्ट्स हैं उनमें से 25% इंसेक्ट्स ऐसे होते हैं जो कि फाइटोफेगस होते हैं, मतलब वो किसे फीड करते हैं, feeding on plant sap and other parts of the plant. तो देखो ये जो 25% इंसेक्ट्स है ना, ये किसे खाते हैं, ये खाते हैं प्लांट को या फिर प्लांट के सैप को ये खाते हैं। अब प्लांट का सैप होता क्या है, प्लांट सैप, इसका मतलब क्या है, फ्लूइड जो कि ट्रांसपोर्ट होता है, कहाँ ट्रांसपोर्ट होता है ये आपके जाइलम सेल में या फिर जो फ्लोएम का सीव ट्यूब होता है ना उसमें। तो जाइलम सेल और सीव ट्यूब में जो फ्लूइड, अ, ट्रांसपोर्ट होता है उसको बोलते हैं प्लांट सैप, और इसी प्लांट सैप, सैप को ये, अ, 25% इंसेक्ट खाते हैं। उसके अलावा ये जो 25% इंसेक्ट हैं ये क्या करते हैं, other parts of the plant को भी कंज्यूम करते हैं, ठीक है। तो इनको क्या बोलते हैं, फाइटोफेगस।
The problem is particularly severe for plants because unlike animals they cannot run away from their predator. तो सीधी बात है ना, देखो प्रॉब्लम किसके लिए? प्लांट्स के लिए ज्यादा है। क्यों? क्योंकि जो एनिमल्स होते हैं वो तो क्या कर सकते हैं, भाग सकते हैं। जैसे कि डियर है, डियर ने देखा कि शेर आ रहा, तो शेर से बचने के लिए डियर तो भाग जाएगा, बट लेकिन प्लांट के आसपास जब उसके प्रीडेटर आएँगे तो प्लांट तो भाग नहीं पाएगा, तो उसके लिए थोड़ा प्रॉब्लम है, ठीक है ना। Plants therefore have evolved an astonishing variety of morphological and chemical defense against herbivores. तो देखो यहाँ पे क्या बोला, एस्टोनिशिंग, इसका मतलब होता है अमेजिंग, ठीक है। अब आपको पता है प्लांट जो है वो हर्बीवोर से बचने के लिए भाग तो नहीं सकते, तो हर्बीवोर से बचने के लिए प्लांट्स क्या करते हैं, अपने अंदर कुछ मॉर्फोलॉजिकल और कुछ केमिकल डिफेंस को प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। अब वो क्या होते हैं वो हम देखेंगे। Thorns, acacia and cactus are the most common morphological mean of defence. तो जो कैक्टस होता है, ये जो, ये जो एकेशिया है, इसमें क्या रहते हैं, थॉर्न्स होते हैं। थॉर्न्स मतलब इसमें कांटे रहते हैं, ऐसे करके होता है ना ये, तो इसमें कांटे रहते हैं। तो जब कांटे हैं तो कोई भी हर्बीवोर जो है उसे खाएगा नहीं। तो इस तरीके से क्या हुआ, इस कैक्टस ने अपने आप को बचा लिया। Many plants produce and store chemicals that make the herbivore sick when they are eaten and inhibit feeding or digestion, disrupts its reproduction or even kill it. तो देखो, एक तो हमने मॉर्फोलॉजिकल डिफेंस पढ़ा जो कि क्या था, थॉर्न्स, ठीक है, मतलब कांटे। उसके बाद आता है केमिकल डिफेंस। तो इसमें क्या है, कई सारे ऐसे प्लांट्स होते हैं ना जो अपने अंदर कुछ केमिकल्स को प्रोड्यूस करते हैं और स्टोर करते हैं, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब होगा क्या, कोई हर्बीवोर आया, ठीक है, कोई हर्बीवोर आया, इसने क्या किया, इस प्लांट को खाना शुरू किया। तो जैसे ही ये हर्बीवोर इस प्लांट को खाएगा तो क्या होगा, ये केमिकल इस हर्बीवोर की बॉडी में आ जाएगा। तो उससे क्या होगा ना, उससे होगा ये कि जो हर्बीवोर है वो बीमार पड़ जाएगा, ठीक है, और उसका डाइजेशन खराब हो जाएगा। दूसरा, उसका रिप्रोडक्शन की जो एबिलिटी है वो भी खराब हो सकती है, यहाँ तक कि इसकी डेथ भी हो सकती है। तो इस तरीके से क्या है ना, ये जो प्लांट है इसने अपने आप को बचा लिया, किससे, हर्बीवोर से। तो फिर हर्बीवोर जो है ना, इनको खाएँगे नहीं, दोबारा नहीं खाएगा फिर, क्योंकि उससे वो डर जाएगा, सीधी बात है, दोबारा वो उसे खाएगा नहीं, ठीक है। You must have seen the weed Calotropis growing in a abandoned field. Abandoned field मतलब जहां पे अब खेती नहीं होती, थोड़ा बंजर एरिया है, ठीक है, बंजर जमीन है, वहां पे क्या है ना, आपने एक वीड देखी होगी। वीड मतलब एक छोटा सा अनवांटेड प्लांट देखा होगा जिसे बोलते हैं कैलाट्रोपिस, ठीक है। The plant produce highly poisonous cardiac glycoside. अभी जो कैलाट्रोपिस होता है ना, इसके अंदर क्या बनता है, एक हाईली पॉइजनस ठीक है, हाईली पॉइजनस क्या बनता है? कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। And that is why you never see any cattle or goat browsing on this animal और this plant, animal कह रहा मैं, this plant. तो क्या बोला उसने कि ये जो कैलोट्रोपिस है ये क्या करता है, पॉइजनस कार्डियक ग्लाइकोसाइड को प्रोड्यूस करता है। अब आप देखोगे ना कभी भी ना आपको इसके आसपास कोई भी कैटल या फिर गोट नहीं मिलेगी जो कि इस पौधे को खाए। ठीक है, इस पौधे को कोई भी कैटल और कोई भी गोट नहीं खाती, क्योंकि उन्हें पता है इसके अंदर ये पॉइजन है और इस पॉइजन को खाने से इनकी डेथ हो सकती है, तो फिर ये कभी भी इस कैलोट्रोपिस को नहीं खाते हैं। अब ये कार्डियक ग्लाइकोसाइड करते क्या हैं, ये ना बेसिकली करते हैं कि एनिमल के जो हार्ट रहता है ना उसकी फंक्शनिंग को थोड़ा डिसबैलेंस कर देते हैं, फंक्शनिंग प्रॉपर नहीं हो पाती है हार्ट की, तो उससे क्या होता है, जो एनिमल है उसकी डेथ हो जाती है। ठीक है, समझ गए। A wide variety of chemical substance that we extract from plants on a commercial scale, nicotine, caffeine, quinine, strychnine, opium, etc. are produced by them actually as defense against grazers and browsers. अब देखो उसने क्या बोला कि हम क्या करते हैं ना, कई सारे प्लांट से इन केमिकल्स को निकालते हैं, ये हमारे काम के केमिकल्स होते हैं, ठीक है। बट लेकिन प्लांट इन केमिकल्स को बनाता क्यों है? क्योंकि प्लांट क्या करता है ना, इन केमिकल्स की मदद से अपने आप को बचाता है। किससे? ग्रेजर्स एंड ब्राउजर से। तो जैसे कि प्लांट है, इस प्लांट के अंदर अगर ये केमिकल है ना, तो कोई भी हर्बीवोर इस प्लांट को नहीं खाएगा। क्यों नहीं खाएगा? क्योंकि ये जो केमिकल है ये हर्बीवोर्स के लिए कैसे होंगे? पॉइजनस। तो सीधी बात है वो उसे नहीं खाएगा। ठीक है, ओके, बाय बाय। तो फिर अगले वीडियो में हम कंपटीशन के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, बाय बाय।